Sambodhi Retreat, a world-class resort. Food, swim, stay, enjoy. Experience your dreams at Sambodhi Retreat, Bodh Gaya and Dhanbad.
Bulandshahr में सोमवार को गोकशी के खिलाफ लोगों का गुस्सा इतना चरम पर आ गया कि इन लोगों ने कानून हाथ में ले लिया। चौकी को फूकने के साथ पुलिस पर भी हमला किया गया। इसमें एक इंस्पेक्टर सुबोध कुमार ने जान गंवा दी, जबकि दरोगा के साथ आधा दर्जन पुलिसकर्मी घायल हैं। पथराव में गंभीर रूप से घायल युवक सुमित ने दम भी तोड़ दिया। सुबोध कुमार सिंह वर्तमान में बुलंदशहर में कोतवाल थे और 28 सितंबर 2015 को हुए बिसाहड़ा कांड के पहले जांच अधिकारी रहे थे। बता दें कि बिसाहड़ा में तीन साल पहले गौहत्या की सूचना पर हुई एक लाख की हत्या हो गई थी। सुबोध कुमार ने 10 आरोपियों को दूसरे ही दिन गिरफ्तार कर लिया था। सुबोध कुमार के पिता भी उत्तर प्रदेश पुलिस में थे। सुबोध के पिता की मौत ट्रेन में बदमाशों से मुठभेड़ के दौरान हुई थी। ग्रेटर नोएडा में तैनात रहे इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के बैचमेट ने बताया कि सुबोध का परिवार ग्रेटर नोएडा वेस्ट स्थित गौर सिटी सोसाइटी में रहता है। उनके दो बेटे हैं। बड़ा बेटा श्रेय दिल्ली में रहकर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा है, वह बीएससी कर चुका है। छोटा बेटा नोएडा के एक स्कूल में बारहवीं की पढ़ाई कर रहा है। इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह ग्रेटर नोएडा की जारचा, बादलपुर और दादरी कोतवाली के प्रभारी रह चुके थे। बुलंदशहर के सियाना में गोकशी के बाद भीड़ की हिंसा के शिकार हुए इंस्पेक्टर सुबोध राठौर बहादुर थे। तीन बार बदमाशों से मोर्चा लेते हुए वे घायल भी हुए। एक बार मेरठ में बदमाशों से मुठभेड़ में उन्हें गोली भी लगी थी। इंस्पेक्टर सुबोध जैथरा क्षेत्र के गांव तरीगवा के मूल निवासी थे। उनके पिता स्वर्गीय राम प्रताप सिंह कांस्टेबल थे। ड्यूटी के दौरान उनकी मौत हो गई थी। इसके बाद सुबोध ने पुलिस महकमे में मृतक आश्रित में नौकरी पाई। बड़े भाई अतुल राठौर सपरिवार दिल्ली में रहते हैं। स्वास्थ्य विभाग ने इटकी में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड पर मेडिको सिटी विकसित करने के लिए निविदा निकाली। यहाँ एक ही कैंपस में medical college, nursing college, super speciality centre, pharmaceutical college से लेकर आयुष मेडिकल कॉलेज भी होंगे। अच्छी खबर यह है कि मेडिको सिटी बनाने के लिए Apollo group, Meditrina, Shri Shri Ravishankar group, Manipal group, GE health care, Asian group समेत चौदह कंपनियों ने रुचि दिखाई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा चार दिसंबर को प्रीबिड कॉन्फ्रेंस होगा। चौदह दिसंबर को निविदा डालने की अंतिम तिथि है। मेडिको सिटी सत्तर एकड़ में डेवलप किया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग जमीन उपलब्ध कराएगा, जबकि पूंजी निवेश निजी कंपनियों को करना होगा। बदले में सरकार तीस प्रतिशत मरीजों का इलाज अपना निर्धारित दरों पर कराएगी। वहीं मेडिकल सीटों में भी तीस प्रतिशत सीट राज्य सरकार अपने लिए आरक्षित करने की शर्त रखी है। सरकार इसे पूर्वी भारत का मेडिकल हब के रूप में विकसित करना चाहती है। राजधानी पटना में सोमवार शाम को पुलिस और अपराधियों के बीच मुठभेड़ हुई। इस हादसे में एक पुलिसकर्मी को गोली लग गई, जिसकी पहचान मुकेश सिंह के रूप में हुई है। गंभीर रूप से घायल पुलिसकर्मी को इलाज के लिए अस्पताल लाया गया, जहां इलाज के क्रम में उनकी मौत हो गई।
बताया जाता है कि मुकेश सिंह एसएसपी सेल में तैनात था। पटना आईजी नैयर हसनैन खान ने मुठभेड़ की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि अपराधियों की सूचना पर पुलिस बाईपास इलाके में छापेमारी के लिए गई थी। इसी बीच अपराधियों से पुलिस की मुठभेड़ हो गई, जिसके बाद यह हादसा हुआ है। खबर लिखे जाने तक अपराधियों से भिड़ंत ऑपरेशन जारी है। दरअसल मौके पर पहुँची पुलिस की टीम ने पहुंचकर अपराधियों को सरेंडर करने के लिए कहा। इसी बीच अपराधियों ने पुलिस पर हमला बोल दिया और ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। अपराधियों और पुलिस के बीच हुई मुठभेड़ में एक कांस्टेबल की मौत ने पटना पुलिस महकमे में खलबली मचा दी। घटना के बाद मौके पर पहुँचे एसएसपी मनु महाराज ने पूरे मामले की जाँच करने का आदेश दिया। राजधानी पटना के रामकृष्णा नगर थाना क्षेत्र के न्यू बाईपास में हुए मुठभेड़ में वीरगति को प्राप्त होने वाला पटना पुलिस का जाबाज सिपाही भोजपुर का लाल था। मुकेश की शहादत के बाद से पूरे गाँव में मातम पसरा हुआ है और परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। शहीद पुलिसकर्मी मुकेश कुमार भोजपुर ज़िले के आरा सदर प्रखंड के धोभा ओपी के बेहरा गाँव के निवासी थे, जो पटना में एसएसपी के रंगदारी सेल में सेवारत थे। शहीद पुलिसकर्मी का पार्थिव शरीर मंगलवार को उनके गाँव लाया जाएगा। उज्ज्वला के तहत गैस कनेक्शन पाने वाले गरीबों को अब बड़े सिलेंडर के भार से मुक्ति मिलेगी। सरकार अब बड़े सिलेंडर की जगह उन्हें छोटे सिलेंडर लेने का विकल्प देने जा रही है। माना जा रहा है कि बड़े सिलेंडर की अधिक कीमत होने के कारण बहुत सारे गरीब उसे दोबारा भरवाने से बच रहे हैं, जबकि छोटे सिलेंडर को वो कम पैसे में आसानी से दोबारा भरवा सकते हैं। पेट्रोलियम मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक सरकार की महत्वाकांक्षी उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन पाने वाले गरीब परिवारों में अस्सी फ़ीसदी सिलेंडर को दोबारा भरवा रहे हैं। साल में दो, तीन या चार बार सिलेंडर भरवाने से साफ़ है कि उज्ज्वला योजना इन परिवारों को धुआँ रहित और सुरक्षित ईंधन उपलब्ध कराने में सफल रही है। लेकिन बीस फ़ीसदी जिन परिवारों ने सिलेंडर दोबारा नहीं भरवाया है, वे पुराने धुएँ वाली लकड़ी के चूल्हे से काम चला रहे हैं। पेट्रोलियम मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि सिलेंडर नहीं भरवाने वाले 20 फ़ीसदी परिवारों का सर्वे कराने से पता चला है कि गरीबी के कारण उनके पास सिलेंडर को दोबारा भरवाने के लिए पैसे नहीं थे। बड़े सिलेंडर को भरवाने में लगभग नौ सौ रुपये की लागत आती है। पटना छात्र संघ चुनाव में Jdu के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर की एंट्री को लेकर छात्र संगठनों में उबाल है। चुनाव के ठीक पहले पटना विश्वविद्यालय के वीसी प्रशांत किशोर की मुलाकात को छात्र संगठनों ने बड़ा मुद्दा बना दिया है। सोमवार की रात करीब चार घंटे तक पटना विश्वविद्यालय रन का मैदान बना रहा है। वीसी से मुलाकात कर जा रहे प्रशांत किशोर पर छात्रों का आरोप है कि प्रशांत किशोर छात्र संघ चुनाव को प्रभावित कर रहे हैं। चुनाव से करीब 30 घंटे पहले पटना विश्वविद्यालय में प्रशांत किशोर के पहुँचने और विश्वविद्यालय के कुलपति से उनकी मुलाकात की खबर से छात्र आक्रोशित हो गए हैं। कुलपति रास बिहारी के आवास के बाहर छात्र संघ के छात्रों ने जमकर हंगामा किया। छात्र संघ चुनाव को लेकर पटना विश्वविद्यालय में आचार संहिता लागू है। ऐसे में कैंपस में किसी भी राजनीतिक दल के नेता के पहुँचने पर रोक है।
छात्र संगठन एबीवीपी ने पहले से ही प्रशांत किशोर पर चुनाव को प्रभावित करने का आरोप लगाया है। ऐसे में प्रशांत किशोर के वीसी आवास पर पहुँचने पर हंगामा शुरू हो गया। एबीवीपी के अलावा वाम दलों के छात्र संगठनों के सदस्य भी पहुँच गए हैं और बवाल काटा। प्रशांत किशोर करीब चार घंटे तक हाउस अरेस्ट रहे। 200 से ज़्यादा पुलिसकर्मियों की मौजूदगी में प्रशांत किशोर को जैसे तैसे यूनिवर्सिटी से बाहर निकाला गया, लेकिन बाहर निकलते ही उन पर पथराव शुरू हो गया। कड़ी मशक्कत के बाद प्रशांत किशोर को कैंपस से बाहर निकाला गया। प्रशांत किशोर के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे छात्रों का आरोप है कि पीके छात्र संघ चुनाव को प्रभावित कर रहे हैं। जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर के खिलाफ पटना विश्वविद्यालय में हुई घटना को लेकर Bjp कार्यकर्ता और Bjp विधायक पटना पहुंचकर पीरबहोर थाने पर धरना दिया। एबीवीपी कार्यकर्ताओं को छोड़ने को लेकर रविकरण सहित कई कार्यकर्ता थाना कैंपस में धरना दिए हुए हैं। वहीं धरने पर बैठे Bjp नेताओं ने प्रशांत किशोर की गिरफ्तारी की मांग की। थाना परिसर में जमकर नारेबाजी कर रहे हैं। वहीं इस धरने में Bjp विधायक नितिन नवीन, अरुण सिन्हा और एमएलसी सुराज नंदन कुशवाहा के साथ दर्जनों कार्यकर्ताओं ने पीरबहोर थाने का घेराव किया। पटना एयरपोर्ट पर सोमवार की देर रात उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक महिला यात्री हवाई अड्डे की सुरक्षा में सेंध लगाते हुए अपने बैग में पिस्टल और तीन ज़िंदा कारतूस लेकर पहले चेकिंग पॉइंट को पार करते हुए एक्सरे मशीन तक पहुँच गई। एयरलाइंस स्टाफ की ओर से चेकिंग के दौरान महिला यात्री के बैग से एक असलाहा मिलने से हड़कंप मच गया। असलाहा मिलने की पुष्टि होते ही महिला को सीआईएसएफ दस्ते ने अपनी हिरासत में ले लिया और जाँच के बाद हवाई अड्डा थाना पुलिस के हवाले कर दिया। महिला का नाम श्वेता सिंह बताया जा रहा है, है जो मुजफ्फरपुर की रहने वाली है। श्वेता सिंह दिल्ली जा रही थी। महिला यात्री श्वेता सिंह टर्मिनल भवन के मुख्य प्रवेश गेट से बैग में पिस्टल लेकर टर्मिनल भवन में प्रवेश कर गई थी। सुरक्षा जाँच के दौरान एक्सरे मशीन में सुरक्षा कर्मियों को बैग में रखा पिस्टल दिखाई पड़ा। सुरक्षा कर्मियों ने तत्काल बैग खुलवाया तो उसमें कपड़े के नीचे देसी रिवॉल्वर मिला। एयरपोर्ट सुरक्षा कर्मियों ने महिला यात्री को यात्रा करने से रोकने के साथ ही हवाई अड्डा थाना पुलिस को इसकी सूचना दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने महिला को गिरफ़्तार कर लिया है। फ़िलहाल पुलिस महिला से पूछताछ कर रही है। पटना विश्वविद्यालय में छात्र संघ के चुनाव में Jdu के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर की दखलंदाजी को लेकर विफड़ी भाजपा ने मुख्यमंत्री Nitishkumar को नसीहत की घुट्टी पिलाई है। वरीय भाजपा नेता सह बेगूसराय लोकसभा चुनाव प्रभारी डॉक्टर रामसागर सिंह ने पीके पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि दलाली और प्रशासनिक हस्तक्षेप पीके की आदत में शुमार है। इसी आरोप में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amitshah ने दल से पीके को निकाला था। छात्र संघ के चुनाव में पीके का हस्तक्षेप यह दर्शाता है कि दलाली और प्रशासनिक हस्तक्षेप की आदत अभी भी कायम है। ऐसे में Nitishkumar को ऐसे लोगों से बचकर रहना चाहिए। डॉक्टर रामसागर सिंह ने इशारों इशारों में Nitishkumar की शराबबंदी पर भी जमकर तंज कसा है। सिंह के अनुसार छात्र Jdu का उम्मीदवार एक शराब माफिया का पुत्र है। उन्होंने सवाल पूछा कि Nitishkumar की यह कैसी नई शराब नीति है। पीके को लेकर अब भाजपा Jdu पर आक्रमण के मूड में दिख रही है।
औरंगाबाद से एक बड़ी खबर आ रही है। प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने बिहार और Jharkhand के 18 लाख इनामी सब जोनल कमांडर विनय यादव और गुरुजी की एक करोड़ की संपत्ति जब्त कर ली है। ईडी के पटना कार्यालय से सहायक निदेशक अतुल कुमार के नेतृत्व में औरंगाबाद पहुँची और छह सदस्यीय टीम ने विनय के पैतृक गाँव देवरा तथा महसू में सत्तर डिसमिल ज़मीन तथा औरंगाबाद के कामा बीघा में मकान को जब्त कर लिया है। एएसपी अभियान राजेश कुमार ने बताया कि नक्सली विनय यादव पर Jharkhand की सरकार ने 15 लाख तथा बिहार सरकार ने 3 लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा है। पुलिस की कई दिनों से छापेमारी चल रही थी। एसटीएफ और ईडी की टीम को एक बड़ी कामयाबी मिली है। बिहार के कटिहार में पिछले पाँच वर्षों से गंगा कटाव से विस्थापित हुए परिवार अपनी मांगों के लिए लगातार प्रदर्शन करते आ रहे हैं। इस आंदोलन में पुनर्वास संघर्ष समिति के बैनर तले विस्थापित भूमिहीन और रेलवे लाइन के किनारे रहने वाले लगभग पंद्रह हज़ार लोग पिछले कई वर्षों से सत्याग्रह, आमरण अनशन, धरना प्रदर्शन, नाकेबंदी और जेल भरो आंदोलन सहित कई बार लाठियाँ भी खाकर अपने मांग के समर्थन में आवाज़ बुलंद करने की कोशिश की। लेकिन आज तक इन विस्थापितों के दर्द को न तो जिला प्रशासन और न ही जनप्रतिनिधि ने इनकी सुधि ली। अब ये भूमिहीन विस्थापितों ने मनिहारी गंगा घाट से आगामी 5 दिसंबर को 60 किलोमीटर की पदयात्रा पर पूर्णिया कमिश्नर को अपनी मांगों का ज्ञापन सौंपेंगे। पुनर्वास संघर्ष समिति के संयोजक विक्टर झा ने कहा कि अगर इस बार हज़ारों कटाव पीड़ित भूमिहीन विस्थापितों की पुनर्वास की व्यवस्था नहीं की गई तो आगामी लोकसभा चुनाव में ये हज़ारों विस्थापित वोट का बहिष्कार करेंगे और किसी भी नेता को कटिहार चुनाव प्रचार में आने नहीं देंगे। कृषि कार्य की बाबत बिहार में किसानों को हर संभव मदद प्रदान करने की सरकार की कवायद परवान चढ़ने लगी है। इसी कड़ी में मंगलवार को मोकामा प्रखंड परिसर में राज्य स्तरीय एक दिवसीय निःशुल्क कैंप कार्यालय का आयोजन किया गया। इस कैंप कार्यालय में बड़ी संख्या में किसानों ने पटवन कार्य के लिए बिजली का कनेक्शन प्राप्त किया। कृषि कार्य को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार की नीति के तहत कृषि विद्युत निःशुल्क शिविर के आयोजन में ज़बरदस्त भीड़ उमड़ पड़ी। शिविर में किसानों ने काफ़ी उत्साह का इजहार किया है। नवादा के नादरीगंज प्रखंड में एक सड़क दुर्घटना में पाँच वर्षीय बच्ची की मौत हो गई। घटना नादरीगंज थाना क्षेत्र के पंडवा गाँव के पास एनएच बिरासी बोधगया राजगीर मार्ग पर हुई है। घटना के बाद ग्रामीणों ने एनएच एटी को जाम कर तोड़फोड़ किया। बच्चे की मौत पर परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। मिली जानकारी के अनुसार मौके पर प्रखंड विकास पदाधिकारी और पुलिस पहुंचकर लोगों को शांत करवाया।
बस एक बटन दबाएँ और जीते ढेरों इनाम। मोबाइल, घड़ियाँ, चांदी के सिक्के और ढेरों इनाम। बस REPORTERS 11 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ और बन जाए विजेता। अब आप भी बने रिपोर्टर और भेजें अपनी खबरें सिर्फ REPORTERS 11 पर। सच दिखाने की ताकत रखते हैं हम। अगर आपके अंदर है कुछ करने का दम तो हमसे जुड़े।